ज्यादा बकबक नहीं करेगा तू, चल।
सिलेंडर के दाम कम हुए हैं या दाम पूरा देना होगा, जैसे पहले होता था सब्सिडी बैंक में आएगी।
चलिए आगे।
पहले कई मुख्यमंत्री रहे, किसी ने गंगा जल से मुख्यमंत्री आवास को नहीं धुलवाया, लेकिन बीजेपी की सरकार आई तो गंगा जल से धुलवाया गया।
31 अगस्त को मुंबई में इंडिया की बैठक होने वाली है, विपक्षी दलों की एकजुटता की। एक तारीख तक चलेगी। बीएसपी सुप्रीमो mayawati को लेकर जो अटकलें लग रही थी, अब उस पर विराम लग गया है। क्या वो गठबंधन में शामिल होंगी, वो गठबंधन में नहीं शामिल होंगी, ये सब कुछ साफ हो गया है। लेकिन इसका फायदा चंद्रशेखर आजाद को कैसे होगा? क्या चंद्रशेखर आजाद को अब जीवन दान मिल गया है? इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको पता चलेगा कि mayawati के इस फैसले से सबसे ज्यादा अगर किसी को फायदा है तो वो चंद्रशेखर आजाद को। कैसे बताऊंगा लास्ट में। सबसे पहले सोशल मीडिया पर कई और वीडियो भी आज वायरल हो रहे हैं, वो भी दिखाऊंगा। अखिलेश यादव ने किस तरह से योगी सरकार पर हमला बोला है, मोदी सरकार पर हमला बोला है। सोचिए, 200 रुपये सिलेंडर के दाम कर, कम कर दिए गए। प्रधानमंत्री की तस्वीरें आ रही है, स्मृति ईरानी प्रचार कर रही हैं ट्विटर पर, सारा मंत्रिमंडल लगा दिया गया है। लेकिन आप सोचिए, ये वीडियो सुनिए, ये हैं इस देश के युवा मंत्री हैं, खेल मंत्री हैं अनुराग ठाकुर। इनसे एक पत्रकार ने पूछा कि सर 200 रुपए की सब्सिडी बैंक में आएगी या सिलेंडर के दाम कम होंगे? इनको नहीं पता था। आप सुन लीजिए एम्बियंस।
दो सौ रुपया प्रति सिलेंडर दाम कम करने का एक बहुत बड़ा निर्णय नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया।
सिलेंडर के दाम कम हुए हैं या दाम पूरा देना होगा, जैसे पहले होता था सब्सिडी बैंक में आएगी।
चलिए आगे।
लेकिन ये तो कुछ भी नहीं है। अखिलेश यादव ने तो इससे भी आगे सवाल उठा दिया। उन्होंने कहा कि जब बढ़ा रहे थे तो बता रहे थे, जब घटा दिया तो बता दिया, तो पूरा इवेंट मैनेजमेंट बना दिया गया है। अखिलेश यादव पूरे फॉर्म में दिखे। चलिए एक एक करके वो तमाम बड़ी खबरें बताते हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल है और जो आपके लिए ज़रूरी है। राहुल गांधी का एक बार फिर से, अ, अ, एक, अ, उदार चेहरा दिखा। हो सकता है वो इवेंट मैनेजमेंट नहीं लग रहा है। खड़गे बोतल खोल रहे थे, उसके बाद राहुल गांधी ने वो बोतल लिया और उनको पा-, खोल के पानी डाल के पिलाया। दरअसल प्रधानमंत्री की एक तस्वीरें वायरल हुई थी जिसमें वो बोतल खोलने की कोशिश कर रहे थे और नहीं हुआ था। खड़गे साहब भी उम्र के 80 साल पार कर चुके हैं, तो इस तरह के जो कटसी हैं वो शानदार दिखते हैं।
लालू यादव पहुंच चुके हैं मुंबई, ये तस्वीरें देखिए जिसमें उनका स्वागत हो रहा है, इंडिया की बैठक हो रही है। लालू यादव बड़ा नेतृत्व कर रहे हैं। मैं बताऊंगा समझ के कि देखिए कांग्रेस के साथ बड़ी प्रॉब्लम है, वो रीजनल फोर्सेस के साथ उन राज्यों में गठबंधन नहीं करती है जहां वो मजबूत है, लेकिन जहां वो कमजोर हैं वहां वो सीटें चाहती हैं। मैं फिर कह रहा हूं, अगर बीएसपी या आज़ाद समाज पार्टी से कांग्रेस ने गठबंधन नहीं किया तो राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, अगर ये इंडिया के झंडे तले विधानसभा चुनाव नहीं लड़े गए तो 2024 तो भूल जाइए, बीजेपी इनको यहीं निपटा देगी। चाहे आम आदमी पार्टी अलग लड़ेगी, mayawati अलग लड़ेंगी, चंद्रशेखर अलग लड़ेंगे, ऐसे में बीजेपी का जीतना तय है। इसलिए गठबंधन का ठीकरा एक दिन कांग्रेस के सर पे फूटेगा। दरअसल कांग्रेस के जो सवर्ण नेता है ना, वो चाहते ही नहीं है कि रीजनल पार्टी से गठबंधन हो। ये सबसे बड़ा सवाल है। ये अनुराग ठाकुर का वो बयान वीडियो जो आपने सुना था। सोचिए केंद्रीय मंत्री को ब्रीफिंग नहीं होगी पूरी, उन्होंने एक पत्रकार को कहा कि आगे बढ़िए। और ये तस्वीरें देखिए सोशल मीडिया पर जो वायरल है, रक्षाबंधन की भेंट। सवाल है कि पिछले, अ, 9 सालों में आपने सिलेंडर साढ़े चार सौ से ग्यारह सौ कर दिया, मतलब लगभग कितना बढ़ाया आपने? साढ़े चार सौ रुपये था तो छः चार दस सौ रुपये हुआ, मतलब छः सौ पचास रुपये आपने बढ़ा दिया और दो, दो सौ रुपये कम कर दिया, और उस पर भी आप एहसान जता रहे हैं। तेजस्वी यादव ने इसी को लेकर ट्वीट किया है, कहा है कि रुक जाइए, अभी तो दो बैठक हुई तो दो सौ रुपये घटा है, देखते जाइए इनसे पेट्रोल डीजल और खाद्य पदार्थों के दाम भी कम कराएंगे, पूंजीपतियों को देश बेचने से भी बचाएंगे। तो india gathbandhan के बाद सरकार दबाव में है, ये तो है। और सोशल मीडिया पर लोग पूरा पोस्टमार्टम कर रहे हैं। मीडिया आपको बताएगी कि सरकार ने गैस के दाम दो सौ रुपये यानी करीब अट्ठारह परसेंट कम किए हैं, लेकिन वो आपको ये नहीं बताएगी कि इसी सरकार ने तीन साल में गैस के दाम पचासी फीसदी बढ़ाकर लगभग दोगुना कर दिया था, जबकि हकीकत में इसे महसूस हर कोई कर रहा था। तो ये, ये सोचिए कि मीडिया मैनेजमेंट लग गया है। रवीश ने तो बाकायदा एक बड़ा ट्वीट लिख दिया है। सिलेंडर के दाम में कमी को लेकर सारे मंत्रियों के बयान आ गए, कुछ के बाकी भी है, जिनके नहीं आए हैं वे काफ़ी सुरक्षित टाइप के नेता होंगे, उनके नाम क्यों न प्रधानमंत्री राष्ट्र के नाम संदेश जारी कर दे ताकि मंत्रियों को बार-बार बोलने का काम से फुर्सत मिल जाए। इन बयानों से साफ है कि जनता सिलेंडर के दाम से त्रस्त थी। ये राखी का पर तोहफा कैसे है? कल राखी है, क्या सारी बहनें राखी बांधना छोड़कर, अ, जाएंगी वो गैस भरवाने? हाउसिंग सोसाइटी में तो पीएनजी की सप्लाई होती है, क्या सोसाइटी में रहने वाली बहनों के लिए भी पीएनजी रेट में कमी की गई है? हाउसिंग सोसाइटी के अंकिलों के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए। ठीक है कि वे पाँच हज़ार रुपये लेकर लीटर पेट्रोल खरीदने के लिए तैयार थे, मगर यह भी तो सच है कि दो किलो आलू के साथ सौ ग्राम धनिया फ्री में ही ले लेते हैं। तो सोचिए, टमाटर दो सौ हुआ, बाद में तेजस्वी यादव के खिलाफ एक नोटिस जारी हुआ है, उनको पेश होना है। सोचिए फिर से गुजरात का एक मामला, इस शख्स को पहचान लीजिए, गौर से पहचान लीजिए, तस्वीरें देख लीजिए। ये शख्स खुद को इसरो का साइंटिस्ट कहता था, इसका नाम है मितुल त्रिवेदी। अब ये गिरफ्तार हो गया है। ये कह रहा था कि चंद्रयान तीन की सफलता जो है वो उसकी वजह से है। आप सोचिए कोई मुसलमान अगर इसकी जगह होता तो क्या होता, कोई दलित पिछड़ा आदिवासी होता तो क्या होता। प्लेन में मूतने वाला त्रिवेदी, मास्टरबेट करने वाला मेट्रो पर, शरीर पर पेशाब करने वाला, अब ये झूठ बोलने वाला, मतलब क्या कहा जाए। एक बार बहुत पहले राजनाथ सिंह का एक बयान आया था, जब लगातार ये लोग विपक्ष के लोग, ये बीजेपी वाले सत्ता के बाहर होते थे तो क्या-क्या बयान देते थे। आप सोचिए, मतलब मैं रिपीट नहीं करना चाहता हूँ, आप समझिए कि ये, ये, ये स्थिति है और, और ये लोग तेजस्वी यादव को नोटिस दे रहे हैं। और बहुत दुखद खबर है, दिल्ली में पल पल न्यूज़ जानते हैं आप लोग, पल पल न्यूज़ जो है खुशबू अख्तर का घर दिल्ली में किसी ने जला दिया है, घर में आग फूंक दी गई है, आग लगा दिया गया है, सब कुछ जल के खाक हो गया है। कहा जा रहा है कि कुरान भी जल गया है। तो पल पल न्यूज खुशबू अख्तर चलाती थी, उनके घर में आग लगा दी गई है, ये सबसे बड़ी खबर है। और मोदी सरकार द्वारा देश के सार्वजनिक उपक्रमों, संसाधनों और राष्ट्रीय संपत्ति को चुनिंदा मनपसंद पूंजीपतियों को बेचना गरीबों, किसानों और देश हित के खिलाफ है। तेजस्वी यादव ने अखबार में लेख लिखा है। और ये है साहब मितुल त्रिवेदी, जो खुद को इसरो का वैज्ञानिक बता रहे थे। एक और गुजरात का शख्स जम्मू कश्मीर से गिरफ्तार हुआ था, वो अपने आप को सरकारी आईएएस बता रहा था। तो गुजरात का एक और फ्रॉड चंद्रयान तीन का क्रेडिट ले रहा था, गिरफ्तार किया गया है। तो सोचिए, और ये है वो अखिलेश यादव का बयान, देश परिवर्तन चाहता है और बीजेपी के एक एक फैसले से किसान दुखी है, नाराज है। ये वीडियो सुन लीजिए जो सोशल मीडिया पर वायरल है, और उसके बाद आप अंदाज़ा लगाइए कि किस तरह से अब तमाम लोग हमलावर हैं। चाय लगी फटने तो सिलेंडर लगा घटने, थोड़ी और चाय फटने दो पेट्रोल डीजल भी घटेगा। विजेंद्र सिंह बॉक्सर हैं, कह रहे हैं कि ये विपक्ष की एकजुटता का कमाल है। और ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल है। सोचिए आप चांद पर चले गए हैं, नाले में उतरकर हजारों लोग की हर साल मौत होती है। और बीएसपी सुप्रीमो ने कहा है कि न तो वो एनडीए में जाएंगी न india gathbandhan में जाएंगी। क्या होगा इसका असर, किससे हो, किसको होगा इसका फायदा, उस पर भी मैं आराम से इस पर बताऊंगा। पहले सोचो, ये शख्स की तस्वीर देख लीजिए, ये मैनपुरी के मोहित यादव हैं। इन्हों ये बस ड्राइवर थे, इन्होंने मुसलमानों के नमाज पढ़ने के लिए बस रोकी थी, नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया था। अब इन्होंने सुसाइड मतलब नहीं रहे अब।
और सोसाइटी में बीप करना पड़ता है क्योंकि हम चला नहीं सकते हैं। राम मंदिर उद्घाटन के समय गोधरा जैसी घटना करवा सकती है बीजेपी, ये सबसे बड़ी खबर है। और गुजरात का एक व्यक्ति खुद को चंद्रायन का मास्टर बता रहा था। ये एक और अखिलेश यादव का बयान सुनिए। जिस मुख्यमंत्री आवास में पहले कई मुख्यमंत्री रहे, किसी ने गंगा जल से नहीं धुलवाया, लेकिन बीजेपी की सरकार आई तो उसे गंगा जल से धुलवाया गया है। आगे अखिलेश यादव करें, कई बार भारतीय जनता पार्टी लीडर जानबूझकर दुर्व्यवहार करते हैं, जिसे नेता कुछ कहे। ऐसा उदाहरण के लिए मुख्यमंत्री आवास में पहले कभी धुलवाया नहीं गया था। वहीं गैस को लेकर भी उन्होंने कहा है कि देश परिवर्तन चाहता है, लोग नाराज हैं और धीरे-धीरे ही सही इनको समझना पड़ेगा सोशल मीडिया पर। लेकिन मोन्टाज में जो मैंने खबर दिखाई थी, इस बाबा को देखिए, सुनिए एक बार इसको।
ज्यादा बक बक नहीं करेगा तू, चल। हम शिष्टाचार से जा रहे हैं। शिष्टाचार की बात तू बक बक क्यों कर रहा है? तू कौन होता है बताओ भाई? कौन कौन है?
एक साधु की ये हैसियत एक पुलिस वाले को धमका रहा है। सोचिए हिंदू राष्ट्र बन गया तो ऐसे बाबा लोग क्या करेंगे। मनुस्मृति का दौर में हम लोग देख चुके हैं। तो ये, ये बाबा सरेआम एक पुलिस वाले को गाली दे रहा है, आप कल्पना कर सकते हैं। ये, ये है स्थिति इस देश में। और क्या बताएं आपको, ममता बनर्जी ने कहा है कि अभी तो दो बैठक हुई तो 200 रुपया कम है, आगे आगे देखिए क्या होता है। तो 31 तारीख ये अय्यंकाली की तस्वीरें ये हैं, वो जिन्होंने केरल में महिलाओं को ब्रेस्ट ढकने का अधिकार दिलवाया था, अय्यंकाली हैं। और देश परिवर्तन चाहता है। बीजेपी के नेता, बीजेपी के फैसले से किसान दुखी हैं और तमाम लोग दुखी। और बरेली में बस रोककर जो पढ़ने वाली खबर थी वो, और मंडल आर्मी ने भी एक लगातार ट्वीट किया है। और अब बात यूपीए टू की, ये माफ़ कीजिएगा इंडिया की, जो यूपीए टू में ज़्यादातर लोग जो थे उसमें वो शामिल हो रहे हैं। सोचिए, mayawati ने कहा है कि वो शामिल नहीं होंगे, न गठ एनडीए में न इंडिया में, अकेले चुनाव लड़ेंगे। चंद्रशेखर आज़ाद के लिए मौका हो गया है। अब वो अगर विपक्षी गठबंधन में शामिल होते हैं, जिसके कयास लगाए जा रहे हैं, चाहे वो, अ, चंद्रशेखर आज़ाद हों, अ, वो कयास लगाए जा रहे हैं कि वो जयंत चौधरी के साथ ऑलरेडी सपा के साथ नेताओं से मिल रहे हैं, तो वो गठबंधन के बड़े चेहरा हो सकते हैं। ये सबसे बड़ी खबर है। तो आप लोग बताइए कि बीएसपी सुप्रीमो के नहीं जाने से क्या होगा। लेकिन मैं इस बात के पक्ष में हूँ कि कांग्रेस कोई दूध की धुली नहीं है। कांग्रेस की जो सवर्ण लीडरशिप है वो बीजेपी से ज़्यादा खतरनाक है। ग्रीन ग्रास में ग्रीन स्नैक। 60 साल कांग्रेस ने ही मनुवाद को बढ़ाया है, जिसको फसल काट रही है। कांग्रेस जाति देखकर नेताओं को बदनाम करती थी, बीजेपी पार्टी देखकर कर रही है। अगर आप कंपेयर कीजिएगा तो बीजेपी से कम खतरनाक नहीं है कांग्रेस।
और मुझे लगता है कि बहुजन सूची अभी भी कांग्रेस की पॉलिसी है, राहुल गांधी को प्रोजेक्ट किया जा रहा है। मुझे राहुल गांधी और नीतीश कुमार में चुनना होगा तो नीतीश कुमार चुनूँगा। मुझे नीतीश कुमार और अखिलेश यादव में चुनना होगा तो मैं नीतीश कुमार चुनूँगा, अखिलेश यादव चुनूँगा। मैं खड़गे चुन सकता हूँ, मायावती चुन सकता हूँ, लेकिन राहुल गांधी तो नहीं चाहिए प्रधानमंत्री के तौर पे। ये जितने जो सवर्ण लिबरल पत्रकार हैं वो राहुल का गुणगान कर रहे हैं। इस एंगल पर मायावती जी बिल्कुल गलत नहीं है। मनुवाद मतलब आरएसएस की माँ है कांग्रेस। इस देश में पहला गैर ब्राह्मण प्रधानमंत्री बनना था जब इंदिरा गांधी की सरकार गई थी, तब मोरारजी देसाई को बना दिया गया और उसमें कांग्रेस की मिलीभगत थी, जबकि वो हार के आई थी जनता। बीपी मंडल साहब को प्रधानमंत्री बनना था, नहीं बनाया गया। इस देश में दूसरी बार मौका आया जब भी जब प्रधानमंत्री किसी और शरद पवार, शरद यादव बन सकते थे, लालू यादव, रामविलास पासवान, तब बीपी सिंह को बनाया गया, उसमें राजीव गांधी की मिलीभगत थी। इस देश में जब मंडल कमीशन लागू हुआ तो कांग्रेस ने विश्वास प्रस्ताव दिया था और चार घंटे का लंबा भाषण है राजीव गांधी का। कभी कायदे से मुझे प्रियंका गांधी या राहुल गांधी का इंटरव्यू करने का मौका मिल जाए, मैं उनके सामने ये सारी बातें रखूँगा। तो इस देश में आरएसएस अगर आज का बोलबाला है तो उसकी वजह है बीजेपी, कांग्रेस। और सोचिए बीजेपी ने डाइवर्स किया है राजनीति को। आज बीजेपी में सबसे ज़्यादा चैलेंजेज है और ओबीसी का, भले आरएसएस विचारधारा के लोगों, लेकिन ओबीसी के लोगों को जगह तो मिल रही है, राजनीति को तो उन्होंने तेज धार दिया है। तो मैं फिर कह रहा हूं, इस देश में एससी, एसटी, ओबीसी अल्पसंख्यक समाज को अपनी लीडरशिप वाली पार्टियों की सरकार चाहिए, मिलीजुली सरकार चाहिए। क्या लगता है आपको कांग्रेस नीतीश कुमार या अखिलेश यादव, जयंत चौधरी को प्रधानमंत्री बनने देगी, खड़गे को बनने देगी? वो भी बड़ा सवाल होगा। तो बीएसपी सुप्रीमो ने फैसला किया कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी, ये कोई बहुत बुरा फैसला नहीं है। लेकिन सवाल तो है कि ऐसे वक्त में जब वो सीटें कितनी जीत पाएंगी, ये सबसे बड़ा सवाल है। देखते हैं गठबंधन का क्या होता है। लेकिन एक बार फिर कह रहा हूं, अगर कांग्रेस बीजेपी को हटा के कांग्रेस के ही लाना है, कांग्रेस लाना है, तो फिर बीजेपी कोई बुरी पार्टी नहीं है। इस देश में बहुजन लीडरशिप वाली, अम्बेडकराइट लीडरशिप वाली कोई बहुजन प्रधानमंत्री चाहिए, एससी, एसटी, ओबीसी अल्पसंख्यक समाज का प्रधानमंत्री चाहिए, मनमोहन सिंह टाइप का प्रधानमंत्री चाहिए। खड़गे हो सकते हैं, मायावती हो सकती हैं, अखिलेश हो सकते हैं, स्टालिन हो सकते हैं, स्टालिन सर बेस्ट हो सकते हैं।
राहुल गांधी तो नहीं। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया? अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। राहुल गांधी सवर्णों की पसंद है। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।